हलो फ्रेंट्स वेलकम टू SAC क्रेकर्स और इस चैनल पर फिर से आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज का हमारा टॉपिक है इंपोर्टेंट डेज एंड थीम अब देखिए इस टॉपिक से भी एक्जाम में कोर्शन्स पूछा गया है अगर हम बात करें 2018 से 2021 के बीच में जितने भी एक्जाम हुए हैं CGL, CHSL, MTS उसमें जो है इस टॉपिक से भी कोशन्स SAC ने पूछा है तो 2022 के एक्जाम के लिए इस टॉपिक को भी आपको कवर करना है और इस टॉपिक से रिलेटेट टॉप 100 MZ को कुशन्स हम लोग कवर करेंगे वो भी पार्ट वाइस में टॉपिक 1 हमारा क्या था? फोक डांस, ट्राइबल डांस, क्लासिकल डांस अगर आपने वो वीडियो नहीं देखे हैं टॉपिक 1 आपने कवर नहीं किया है तो प्लेलिस्ट में जाकर आप वहां से टॉपिक 1 कवर कर सकते हैं ठीक है? अगर हम बात करें पार्ट 1, पार्ट 2 टॉपिक ठीक है? इंपॉर्टेंट डेज एंड थीम्स का जो वीडियो बन रहा है यह पार्ट वाइस बन रहा है तो पार्ट 1 एंड पार्ट 2 में जितने भी प्रिवियस में कोशन्स पूछे गए हैं है ना? उसको हम लोग पार्ट 1 पार्ट 2 में कवर करेंगे और पार्ट थर जो होगा वो होगा expected questions का ठीक है? कि इसी पर अधारित मतलब previous year पर जिस pattern पे question आ रहा है उस पर अधारित हम लोग important days के expected questions करेंगे तो ये तीनों पार्ट अगर आप cover कर लेंगे तो इससे क्या होगा आपका important days and themes का जो है chapter ये आपका cover हो जाएगा ठीक है? चलिए तो start करत के साथ पहला question है when is the world thyroid day observed every year विश्व थाइराइड दिवस हर साल कब मनाया जाता है तो किस दिन को हम मनाते हैं thyroid day तो देखिए right answer क्या हो जाएगा 25th माई को होता है वर्ल्ड thyroid day अब एक थीम important है क्योंकि थीम से नहीं questions पूछ रहा है days से अगर नहीं पूछता है तो थीम पूछ देता है तो 2022 का थीम था it's not you it's your thyroid ये था 2022 का थीम it's not you it's your thyroid और 2021 का थीम था mother baby iodine the importance of iodine on the woman and her body तो दो साल के थीम को लेकर हम चल रहे हैं ताकि कहीं अगर 2022 का नहीं पूछे 2021 का पूछ दे तो हम इसको थीम को हम दो सल का लेकर चल रहे हैं ठीक है तो याद हो गया वर्ल थारेट डे नेक्स्ट है national science day अब national science day important days है मेरे साब से इसका इंसल आपको आता होगा कि national science day कब होता है 28 फरवरी को होता है national science day और देखिए 2022 के थीम की बात करें तो यह था integrated इन्टीगरेटेड एप्रोच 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 इन्टीगरेटेड एप्रो यह एंटेंसनड यह मना जाता है 17 मैं को और 2022 का थीम यह सैंसर माइब यह था दोनों को एकी साथ याद कर सकते हैं थीन दोनों का सेम है 2022-2021 का World Hypertension Day कब होता है 17th मई को होता है Next है National Teachers Day National Teachers Day ये हर साल कब मनाया जाता है National Teachers Day तो ये आपको पता ही होगा Teachers Day हम लोग कब मनाते हैं 5th September को होता है National Teachers Day International Nurse Day कब होता है International Day चो है अंतराश्ट्रिय नर्स दिवर्स हर साल कब मनाया जाता है तो 12th मई को मनाया जाता है International Nurse Day Nurse Day का मनाया जाता है 12th मे को 2022 का थीम क्या था Nurses a voice to lead invest in nursing and respect right to secure global health ये था 2022 का थीम और 2021 का थीम क्या था Nurses a voice to lead a vision for future health care तो ये दोनों साल का थीम है जिसको आपको याद करके चलना है तो National Nurse Day कब होता है 12th मई को International Ozone Day ये कब मनाया जाता है International Ozone Day तो Ozone Day होता है आपका 16th September को 16th September को होता है International Ozone Day तो याद रखेंगे 15th January को याद रखेंगे 15th January को याद रखेंगे तो ये इस बार का कहवा Army Day था 74th Indian Army Day था तो ये भी कभी कभी पूछ देता है कि कौन सा एडिशन है Army Day का तो 74th है तो ये आप याद रखेंगे 2022 का 74 था और 2022 का थीम क्या था In Stride with the Future ये था थीम National Sports Day यानि कि राष्ट्रिये खेल दिवस कब मनाया जाता है ये होता है 29th August को 29th August को होता है National Sports Day World Environment Day यानि कि विश्व प्रियावरन दिवस कब मनाया जाता है विश्व प्रियावरन दिवस कब मनाते हैं हम लोग 5th June को ओके और देखिए 2022 का थीम क्या था Only One Earth और 2021 का थीम था Ecosystem Restoration ओके तो ये दोनों थीम को याद रख लेंगे और International Day ये कब मनाया जाता है 5th June को मनाया जाता है ठीक है Next Question है International Day of Biological Diversity Observed Every Year ओके तो International Day of Biological Diversity ये हर साल कब मनाया जाता है ये मनाया जाता है 22nd माई को और देखिए थीम आप याद कर लेंगे यहाँ इसका तो तुम 3 साल का थीम ले लिये हैं 2022 का थीम था Building a Shared Future for All Life 2021 का थीम था We are Part of the Solution और 2020 का थीम था Our Solutions are in Nature ओके International Day of Biological Diversity कब होता है 22nd माई को और ये रहा उसका थीम तो इसको भी आप लोग याद कर लेंगे next है when is the कारगिल विजय दिवस observed every year तो कारगिल विजय दिवस कब मनाया जाता है 26th July को होता है next है World Blood Donor Day यानि कि विश्वरक्त दाता दिवस हर साल कब मनाया जाता है World Blood Donor Day कब होता है 14th June को होता है World Blood Donor Day और देखिए 2022 और 2021 का theme याद कर लिजिए 2022 का theme था donating blood is an act of solitary join the effort and save lives ये था 2022 का theme 2021 का theme था give blood and keep the world beating ये था 2021 का theme तो क्या होगा answer world blood donate का ये होगा 14th June next है international tiger day ये कब होता है international tiger day ये होता है 29th July को ओके तो international tiger day का होता है 29th July इसका answer हो जाएगा next है world water day यानि कि विश्व जल दिवस विश्व जल दिवस ये कब हम लोग मनाते हैं विश्व जल दिवस विश्व जल दिवस होता है 22 March को ओके 22nd March होगा यहाँ पर right answer world water day का और theme क्या था 2022 का ground water making the invisible visible और 2021 का theme था valuing water ओके तो इन दोनों theme को याद कर लेंगे world water day कब होता है विश्व जल दिवस 22nd March को next question है international mother's earth day international mother earth day यह कब हम लोग मनाते हैं तो 22nd April को होता है यह international mother's earth day 2022 का theme क्या है invest in our planet और 2021 का theme था restore our future ओके next है on which of the following dates is statistics day of India observed तो भारत का सांखे की दिवस कब मनाय जाता है किस दिन को होता है यह होता है 29th June को यानि 29th June को होता है statistics day of India theme क्या था data for sustainable development यह है 2022 का theme data for sustainable development next है national handloom day ओके national handloom day यह कब मनाय जाता है 7th August को मनाते है national handlooms day theme क्या था 2021 का national handloom day ओके यहाँ पर national handloom day का theme क्या था यह था handloom यह आप note down कर लिजिए handloom and Indian legacy ओके handloom and Indian legacy होगे यहाँ पर right answer यहाँ लिख देते हैं अच्छे से handloom and Indian legacy यह था इसका theme ओके 2020 का यह theme था चलिए next question है world nature conservation day यह हम कब मनाते हैं world nature conservation day यह होता है आपका 28th जुलाई को और देखें 2022 का theme क्या था cut down on plastic use और 2021 का theme था forests and livelihoods sustaining people and planet यह था theme world nature conservation day का और कब होता है 28th जुलाई को next है according to ramsar convention which of the following is world wetlands day तो world wetlands day यह कब मनाते हैं लोग तो यह theme क्या था तो 2022 का theme था wetlands action for people and nature और 2021 का theme था wetlands and water okay next है international day for monuments and sites यह कब होता है international day for monuments and sites यह कब होता है तो 18th April को होता है और theme क्या था 2022 का heritage and climate 2021 का theme था complex past diverse future यह 2021 का theme है और international day for monument and sites कब होता है 18th April को world health organization which day has been declared by the world health organization as hand hygiene day तो यह कब होता है यह होता है 5th माई को okay next है world toilet day which was 104 दिवस कब मना जाता है यह होता है 19th November को world toilet day कब होता है 19th November 2021 का theme थीमता valuing toilets राश्ट्रिय एकता दिवस यानि कि national unity day यह होता है 31st October को next है national voters day यह कब होता है national voters day राश्ट्रिय मत दाता दिवस कब मना जाता है 25th January को और 2021 और 2022 का theme देखिए 2022 का theme था making elections inclusive accessible and participative और 2021 का theme था making our voters empowered vigilant safe and informed नेश्नल गर्ल चाइल्ड डे यह कब मना जाता है ठीक है राश्ट्रिय बाली का दिवस 24th January को होता है और थीम था 2022 का digital generation आवर generation और 2021 का theme क्या था और इसका भी theme से में 2021 का digital generation आवर generation ओके तो यह हम लोग part 1 में जो है जितने भी questions आपने देखा है सारे questions previous year के हैं okay part 2 में भी जो है अम लोग continue रखेंगे session को okay part 2 में भी जो है continue रखना है आप लोगों का काम है कि यह 25 questions आपका याद हो जाना चाहिए आज और कल जो topic 1 हुआ था इसको भी आप लोग याद कर लेंगे topic 1 में क्या हुआ था folk dances classical dance travel dance इस topic को कल का कली आपको याद कर ले ना था आज revision करना था और आज जो है आपको important days वाले topic को cover करना है ठीक है आपके लिए easy रहेगा तो मिलते हैं आपसे next topic में next part में तब तक के लिए all the best